मैंने पहले भी डिस्क्लेमर दिया है वीडियो के एंड पे। कुछ लोगों ने पूरी वीडियो देखी है और कुछ ने नहीं देखी। जिन्होंने नहीं देखी वो देख लें, मैंने एंड पे डिस्क्लेमर दिया है और मैंने इसी नीयत के साथ दिया है कि भाई हमारा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं था, हमारा कोई इरादा नहीं था कि हम टारगेट करें। अगर हमें टारगेट करना होता तो हमें क्या ज़रूरत थी ऐसा डिस्क्लेमर देने की।
Real Pakistan की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके।
अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान ज़ीशान अलवानी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं Real Pakistan. नाज़रीन, जंग के सोशल मीडिया पर रात से खबर गर्दिश कर रही है जिस पे अलहाज मियाँ मोहम्मद आज़म चेला साबिक एम पी की जानिब से एक legel notice भेजा गया है पाँच करोड़ का, और एक यूट्यूबर हैं noman haider जिन्होंने कुछ दिन पहले उनकी जो है डमी बनाई थी, जिसकी वजह से noman haider को एक नोटिस भेजा गया है और वो नोटिस क्या है इसी हवाले से हम बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद है YouTuber noman haider, इस बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम ज़ीशान भाई, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया।
नोमान भाई, ये बताइएगा कि ये जो आपने डमी बनाई थी उसके बाद आपको legel notice भेजा गया है पाँच करोड़ का, क्या कहानी है?
सर इस तरह है कि पिछले दिनों, पिछले महीने मैंने एक डमी बनाई थी, एक पैरोडी खाका बनाया था, एक मज़ाहिया नकाली की थी साबिक MPA अलहाज मियाँ मोहम्मद आज़म चेला सियाल साहब की, जिसके अंदर मैंने सियासी हवाले से उन पर तनकीद की, उनकी पॉलिसी पे तनकीद की, तो वो गुस्सा कर गए हैं और उन्होंने एक नोटिस भेजा है। हालांकि मेरा कोई मकसद नहीं था कि मैं उन्हें सियासी तौर पे या ज़ाती तौर पे कोई नुकसान पहुंचाऊं या उनका जो वोट बैंक है उसको नुकसान पहुंचाऊं। हालांकि मेरा कोई मकसद नहीं था कि मैं उन्हें सियासी तौर पे या ज़ाती तौर पे नुकसान पहुंचाऊं। मैंने तो सिर्फ़ एक डमी बनाई थी, एक पैरोडी खाका बनाया था। अगर आप हमारे नेशनल चैनल पे, चैनल्स पे अगर आप देखें, ख़बरदार प्रोग्राम लगता है, ख़बरदार लगता है, आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं वो, उनका टोटल जो प्रोग्राम होता है वो उसके अंदर होती ही डमी है।
इस बात में कोई शक नहीं है कि ये खबर खबरदार जो है आफ्ताब इकबाल के प्रोग्राम चलते हैं और उसमें मुसलसल जो है हर सियासी पर जो है तनकीद की जाती है और उनकी डमी बनी जाती है। लेकिन जनाब ShibzadaMehbobSultan के आपने भी डमी बनाई थी, लेकिन उन्होंने कोई नोटिस नहीं भेजा। MianAzam साहब को क्या ख्याल आया?
पता नहीं मियाँ साहब को ऐसे क्यों गुस्सा आ गया है। मेरे ख्याल में मियाँ साहब को, हम अवाम हैं, मुझे याद है कि जब हम छोटे हुए हुआ करते थे, ग़ालिबन चौथी या पाँचवीं के तालिब इल्म हुआ करते थे, तो ये लोग हमारे पास आते थे, हमारी बस्ती में आते थे, तो हम लोग भाग के जाते थे गाड़ी में, गाड़ी के पास कि हमें चंद स्टिकर दे दें, हमने किताबों पे लगाने हैं, हमने अपने घरों में सजाने हैं। और जब ये लोग विन करते थे तो हम क्लास में जाते थे, स्कूल में जाते थे, वहाँ पे भंगड़ा डालते थे कि हमारा कैंडिडेट जीत गया, हमारा लीडर बन गया। आ, मतलब इस तरह की जो है वो इनकी तारीफ़ में हम गुन गाते थे। लेकिन अब अगर हमने थोड़ी सी तनकीद की है, हम अवाम हैं, थोड़ी सी तनकीद की है, डमी बनाई है, तो मेरे ख्याल में अब उन्हें बड़े ज़र्फ़ का मुज़ाहरा करना चाहिए।
नोमान, ये बताइएगा कि ये जो डमी आपने बनाई है ये आपका आइडिया था या किसी और का आइडिया था?
ये आइडिया तो मेरा ही था, डमी बनाना, पैरोडी करना, क्योंकि नकाली करना ये भी एक टैलेंट है। यानी एक बंदे का जिस तरह वो बोलता है या जिस तरह का जिस तरह की वो बातें करता है, अल्फाज का चुनाव जो है जिस तरह का, उसी उन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रख के एक स्क्रिप्ट तैयार किया जाता है, चाहे उसकी बातों को उल्टा कर लो, डमी जो बनानी होती है।
अच्छा, ये बताइए नुमान जंग के और भी सियासतदान हैं, आपने मियाँ साहब की क्यों डमी बनाई?
सर, मैंने मैं ShibzadaMehbobSultan जो कि इस वक्त एम एन ए हैं और इमरान खान साहब की काबीना का हिस्सा हैं, वफाकी वज़ीर हैं, उनकी डमी बनाई, पैरोडी की, और उन पे मैंने बहुत ज़्यादा तनकीद की, उनकी पॉलिसी पे तनकीद की। हर लिहाज नहीं, उनकी तरफ से मुझे कोई नोटिस नहीं आया।
भी कोई नोटिस आया आप?
साईं जी ने बड़े ज़र्फ़ का मुजाहरा किया है, कोई मुझे इस किस्म का कोई नोटिस नहीं भेजा। लेकिन मियाँ साहब जो हैं वो गुस्सा कर गए हैं, तो मैं दोबारा वाज़े कर दूं कि मेरा कोई ऐसा मक, मकसद नहीं था। और मैंने एंड पे डिस्क्लेमर दिया है, वो जो वीडियो है, कि मेरा कोई मकसद नहीं है कि किसी की ज़ातियात को अटैक करूं, और मैंने माजरत की है।
अच्छा, ये बताइए कि नुमान जो वीडियो आपने बनाई है उसमें एक बात जो है वाज़ेह आ रही है कि आपने कहा कि हम अगर किसी को कोई तकलीफ़ हो इस वीडियो से तो हम उनसे माफ़ी मांगते हैं, लेकिन माफ़ी मांगने के बाद भी आपको legel notice भेजना, क्या समझते हैं?
सर, हो सकता है उन्होंने एंड तक वीडियो देखी ना हो, क्योंकि जो नोटिस है वो एंड पे है, सॉरी जो डिस्क्लेमर है वो एंड पे है, तो इतने तक उन्होंने देखी ना हो। अगर देखी है, देखने के बावजूद उन्होंने ऐसा किया है, तो मेरे ख्याल में ये ऐसा नहीं करना चाहिए था उन्हें।
नुमान, कुछ कहा जा रहा है कि जो आप जिस मियाँ साहब के जो कुछ नुमाइंदगान हैं वो कह रहे हैं कि इनका तल्लुक जो है हमारे मुखालिफ ग्रुप से है और उनकी वजह से या फिर आपने बनाई है।
बेसिकली जो मेरा जो जहन है वो एक जमहूरी माइंडसेट है। मैं पढ़ा लिखा हूँ, मैंने कुछ तालीम हासिल की है, मैंने थोड़ा बहुत कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को भी पढ़ा है, तो मेरा कोई ये जहन नहीं है, माइंडसेट नहीं है कि एक ग्रुप को मैंने सपोर्ट करना है, एक ग्रुप जो है वो, एक पार्टी जो है वो मसीहा है हमारे लिए, ऐसा माइंडसेट मेरा नहीं है। मेरे लिए सब जो है वो इज़्ज़त और एहतराम का दर्जा रखते हैं, लेकिन अगर कोई सियासतदान कोई ऐसा ऐसी पॉलिसी बनाता है जिससे मुझे इख्तलाफ है, तो कॉन्स्टिट्यूशनली आइनी तौर पे मेरा हक है, आर्टिकल उन्नीस उन्नीस ए के तहत मैं उसकी पॉलिसी पे तनकीद कर सकता हूँ। और जितने भी ये झंग के अवाम हैं उनको मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि आप सभी लोगों के पास ये राइट है कि आप तनकीद कर सकते हैं, तनकीद का हक है, ये हमें आइन ने दिया है, कानून ने दिया है।
ये बताइएगा नुमान कि आने वाले वक्तों में इस तरह की जो प्रायोरिटी है और डमी है ये बाकी सियासतदानों भी बनाएंगे या फिर यही बस क्लोज़ कर देंगे?
सर, बात यह है कि पैरोडी बनाना ये मेरा टैलेंट है और वीडियोस बनाना मेरा शौक़ है।
तो जो पैरोडी बनाना है या डमी बनाना है, ये इंशाल्लाह इसका काम जारी रहेगा। और नोटिस को देख के जो है वो हम ये नहीं करेंगे कि हम रोक दें। हाँ ये है कि हम किसी को पहले भी टारगेट नहीं करते थे, अब भी टारगेट नहीं करेंगे। हम जो है वो सियासी हवाले से अपना जो आइन ने हक दिया है, हम उस हवाले से, उस पहलू से हम तनकीद ज़रूर करेंगे।
अच्छा, जो आप जो legel notice भेजा गया पाँच करोड़ का, अब ये आप पे करेंगे या फिर कुछ और कहानी?
सर पाँच करोड़ का उन्होंने भेजा है तो मेरे ख्याल में जितना एक मेरी औकात है ना, तो मेरे पास तो अभी पाँच सौ नहीं है उनको देने के लिए, तो पाँच करोड़ तो बड़ी बात है।
नुमान, legel notice तो आपको भेज दिया गया पाँच करोड़ का, लेकिन आपकी तो इतनी हैसियत नहीं है कि आप पाँच सौ भी पे कर सकें। आप बताते, आप खुद आप बता रहे हैं। अच्छा बताइएगा कि आप जो मियाँ साहब को क्या पैगाम देना चाहेंगे और उनके जो चाहने वाले हैं उनको क्या पैगाम देना चाहते हैं, जो आपने पहले भी माफ़ीनामा जो है वो दे दिया, ज़ाहिर बात है उस वीडियो में दिया था, क्या अब भी आप माफ़ी मांगना चाहेंगे?
सर मैंने पहले भी डिस्क्लेमर दिया है वीडियो के एंड पे, कुछ लोगों ने पूरी वीडियो देखी है और कुछ ने नहीं देखी। जिन्होंने नहीं देखी वो देख लें, मैंने एंड पे डिस्क्लेमर दिया है और मैंने इसी नीयत के साथ दिया है कि भाई हमारा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं था, हमारा कोई इरादा नहीं था कि हम टारगेट करें। अगर हमें टारगेट करना होता तो हमें क्या ज़रूरत थी ऐसा डिस्क्लेमर देने की, इस तरह की बातें करने की कि हम एक्सक्यूज़ करते हैं। मैंने दो उसके एंड पे माफ़ीनामा मांगा है कि भाई माजरत उन लोगों का, उन लोगों से जिनका दिल दुखा है हमारी वीडियो देख के। तो भाई दोबारा मैं माजरत कर लेता हूँ कि अगर उनको जो साबिक एम पी ए साहब हैं उनको कोई मेरी बात नागवारा गुजरी है तो मैं माजरत चाहता हूँ।
जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने Noman Haider की गुफ्तगू सुनी, यूट्यूबर हैं, चंद दिन से जो है सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो चुके हैं, क्योंकि इनको जो है एक legel notice भेजा गया पाँच करोड़ का, जो कि अलहाज मियाँ MianAzamchila दो बार एम पी ए रह चुके हैं और साबिक एम पी ए भी हैं। तो मैं जो है साबिक एम पी ए साहब को भी एक मैसेज देना चाहता हूँ अपने चैनल की वजह से कि आप भी बड़े पन का मुजाहरा करें। इस तरह की जो डमी है वो सियासतदानों की बनती रहती है और आपको बड़े पन का मुजाहरा करते हुए ये सारा जो है ये देखना होगा। इसी तरह अपने मेज़बान ज़ीशान अल्बानी को Real Pakistan से इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।